ये है लहसुन का अचार। लहसुन का अचार खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत आसानी से बन जाता है। दो तीन साल तक स्टोर करके रखेंगे, ये अचार ख़राब नहीं होगा। मसाले बिल्कुल चटाकेदार डालेंगे, बहुत ही स्वादिष्ट अचार बनेगा लहसुन का।
नमस्कार, Vaishnavi Easy Cooking में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
लहसुन के अचार बनाने के लिए 250 ग्राम लहसुन ले ली हूँ, इसे छील ली हूँ। छीलना बिल्कुल आसान है। आधा चम्मच सरसों का तेल लगाकर एक घंटे के लिए धूप में रख देंगे, फिर रगड़ देंगे, छिलका उतर जाएगा। अब ले लेंगे मसाले, एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच कलौंजी जिसे मंगरेल भी बोलते हैं, दो चम्मच सौंफ ले लेंगे और एक चम्मच अजवाइन लेंगे और दो से ढाई चम्मच जीरा ले लेंगे। मेथी दाना, कलौंजी, अजवाइन एक एक चम्मच लें और इन मसालों को हम भून लेंगे। गैस पे कढ़ाई रख ली हूँ और धीमी आंच पर भूनेंगे ताकि मसाले जले ना। भूनने से दो फ़ायदा होता है, अचार ख़राब होने का एक परसेंट चांस नहीं रहता है और इसका टेस्ट बिल्कुल अच्छा बन जाता है, एकदम स्ट्रॉन्ग हो जाता है इसका स्वाद। कोई भी मसाला भून लेंगे तो उसका स्वाद बढ़ जाता है, जलने ना पाए। धीमी आंच पर इसे हम भून के एक बर्तन में निकाल लेंगे, ठंडा होने के बाद पीस लेंगे। अब इसमें हम डाल लेंगे डेढ़ सौ एम एल तेल, सरसों का तेल है। अचार सरसों के तेल में ही अच्छा बनता है। जब इस तरीके से गर्म हो जाए, धुआं उठने लगे तो गैस का फ्लेम धीमी करके इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसे तड़का लगाने से। और दो मिनट तक लहसुन को भून लेंगे इस गरम तेल में। अब मैं गैस को ऑफ कर दूंगी। तेल गरम है, थोड़ा सा लहसुन नरम हो जाए, पकाना नहीं है और कलर भी नहीं चेंज करना है। आधा छोटा चम्मच हींग डालेंगे, हींग बाद में ही डालें नहीं तो जल जाएगी। बहुत अच्छा टेस्ट आता है, एक बार आप डाल के देखें। इस तरीके से लहसुन का अचार बनाएं, हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। मसाले ठंडे हो गए हैं और दरदरा पीस लेंगे। इसमें हम तीन चम्मच डाल लेंगे सरसों। सरसों आप काली, पीली या राई कुछ भी ले सकते हैं जो समय से उपलब्ध हो। मसाला पीस कर तैयार कर ली हूँ, ज़्यादा पाउडर न करें, हल्का दरदरा होना चाहिए। अब इसमें हम दो चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, छोटा चम्मच है, बहुत बड़ा चम्मच नहीं है। और दो चम्मच डाल लेंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच सादा नमक, एक चम्मच काला नमक, और लहसुन को हम उतार लिए, हल्का ठंडा हो गया है और तेल बहुत है, लहसुन जो है तेल सोखता नहीं है। तो इसी में हम मसाले डाल देंगे। मसाले गरम तेल में ना डालें, नहीं तो सूखे मसाले हैं, जल जाएंगे। तो अच्छे तरीके से मिला लेंगे पहले। एक बार इस तरीके से लहसुन के अचार बनाकर देखें, बहुत ही टेस्टी बनता है। सालों रखेंगे ख़राब नहीं होगा, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है लहसुन के अचार में। इसको आप तीसरे चौथे दिन खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। ज़्यादा दिन इसको रख कर इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। इस वक्त इसमें दो नींबू का रस डाल सकते हैं या बड़े चम्मच से एक चम्मच, छोटे चम्मच से दो चम्मच वाइट विनेगर डाल देंगे। वाइट विनेगर डालने से अचार की शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाती है और बहुत जल्दी से ये गल जाता है, खाने के लिए तैयार हो जाता है, टेस्ट भी अच्छा आता है। आपके पास गन्ने का सिरका हो उसे भी डाल सकते हैं, अच्छी क्वालिटी के डालें, कोई भी सिरका डालें। अब इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे, एक बर्तन में निकाल लेंगे। जब ठंडा हो जाए तो किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रखें। पहले कंटेनर को अच्छे तरीके से गर्म पानी से धोकर धूप में सुखा लें, उसके बाद अचार कंटेनर में भर दें। और जिस कंटेनर में भरें उसमें बार-बार हाथ न डालें, गीला चम्मच न डालें, भीगा हाथ न डालें, ऐसे अचार बना रहेगा। कितना अच्छा कलर आया है। अचार का दुश्मन नमी होता है। आप इसे नमी से बचाएंगे तो कभी भी ख़राब नहीं होगा। और मैं कंटेनर साफ़ कर ली हूँ, इसमें भर दे रही हूँ। ज़्यादा लंबे समय तक अचार को आपको रखना हो तो इसमें जहाँ तक अचार रहे वहाँ तक सरसों का तेल गरम करें, फिर ठंडा करें, उसके बाद भर दें तो आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। अभी मैं ऊपर से थोड़ा सा तेल गरम करके भर रही हूँ और इसे धूप में नहीं रखेंगे तब भी चलेगा और तीन चार दिन हो जाएगा उसके बाद इस अचार को खा सकते हैं। लहसुन इसमें कम लगे तो फिर से लहसुन छील कर हल्का सा तेल में उसे नरम कर लें और इसमें भर दें। ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। अगर यह अचार की वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ अपने फैमिली मित्रों में शेयर करें और लाइक भी कर दीजिएगा।